नमस्कार दोस्तों मेरा नाम संदीब सिंगरापडिया आज मैं आपको एक नोलेज के लिए वीडियो बना रहा हूं और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और आपने मेरा काम अच्छली में क्या है मेरा काम है दूद का और 90 प्रसेंट लोग जिस्टें मेरे पास दूद लेने आते हैं तो यह बात कहीं देते हैं कि वहीं आप दूद जो है किलोग्राम में लेते हैं और देते हमें लीटर में हो और मेरा आइडिया है कि 90 प्रसेंट लोगों को यह नहीं पता कि दूद की मातरा जो है किलोग्राम और लीटर में कितना डिफरेंस है कितना नहीं य मैं आज आपको इसमें दूद का दिखा हूँना इसके साथ साथ आपको घी का भी दिखा और पट्रोल और डीजल में कितना डिफ्रेंस है रो okay ु सारी इसवीडियो में आपको दिखाया जाएगा और ये स्वाल आप खुद मुझह ये बताना कमेंट जा पहले क्याصता होगि पता है कि या किल्शन दूद 뭐y दूद में किल्शन में कितना लीटरal को सब्सक्राइबत है तो इस owes अबसे पहले देखिए दोस्तों में ये 1 kg का वेट बाट है जो देख लीजिए 1 kg उसको दिखाईए 1 kg का वाट है और ये हैं अमारा 500 ग्राम का वाट और यह मेरे पास एक डिजिटल कंटा है देख लीजिए इसके उपर जीरो लिखा हुआ है यहां पर भी और यहां पर भी इसके अंदर वेट देखिया इसके अंदर लगबग 500 ग्राम का इवेट दिखा रहा है 906 में 900 थांड में यह हवा फंका के कारण दो ग्राम तीन ग्राम का वेट है यह दिखाया इसको जीरो कर देता हूं अब मैं इसको जैसे उठाता हूं तो यह मैंनस में एक जीव दिखाएगा कहने का भावार्त क्या है यदि आप किसी भी चीज को इसके उपर जीरो करोगे और उसमें से कोई चीज निकाल लोगे तो वह उसका वेट दिखा अब देखिए मैं आपको दिखाता हूं पानी में दूद में घी में और डीजल में पट्रोल में एक किल्लो और एक लीटर में कितना डिफ्रेंस हो मैं आपको दिखाऊंगा मैंने सबसे पहले आपको यह दिखा देखिए दोस्तों अभी तक तो मैंने दिखाया था आपको क कोई के जी अब में ये मेरा लीटर दिखा रहा हूं अब मैं इसमार आपको दूध का वेर दिखाता हूं आद्धा में में Kin से अंदर उन्द तो अजन दूध्यां कितने अध्य में था फ्ली सिंत टो हक यह दोस्तों देखिए दूध है दो एक बाल्टी में मैं यह डालब और यह मैं इसके उपर रख रहा हूं इसका टोटल वेट जो बाल्टी समेथ दूद का वेट है 5 किलो 230 ग्राम 32 ग्राम ऐसे यह जीरो बटन है मैं इसको एक बर जीरो कर रहा हूं यह देखिए यहां पर जीरो हो गया अब मेरा यह जो अद्दा लिटर का जो मेरा माप है इसके देखिए दोस्तों यह मैंने पूरा भर लिया एक बार इसको यहां पर दिखाए और यहां पर देखिए यह पर आप देख लगते हैं और यहां पर देख लिजी कितना डिफ्रेंस है पूरा पूरा यह भर हुआ और इसके साथ यह दूज जो मैंने निकालना माइनस 500 ग्रम जो मैंने उसमें दिखाया था कि वेट के यदि हम जीरो करके निकालते हैं तो इतना वेट दिखाए तो आप देख सकते हो लगबग अप्रोक्सिमेटली यह पूरा का पूरा है इसके बाद मैं इसी के साथ आपको पानी की मातरा दिखाता हूं एक बर रोग मैंने अभी तक का मेरा 500 ml इसके साथ में देखिए पानी को बढता हूं मैं यह देखिये दиля्यमेटली जितना दूद का वेट अप्रोक्सिमेटली उतना ही पानी का आया और यह पूरा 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 हुआ हुआ और मैं इसको आप के साथ दिखा सकता हूं लगबग हमाका कितना यह मड़क लगबग 500 लीटर और 500 ग्राम में लगबग ये माइनर सा पॉइंट होता है, 10 से 20 ग्राम का डिफ्रेंस होता है, पानी और दूद में लगबग सेम आता है, कई लोग कहते हैं कि 1 किलो में 100 ग्राम का डिफ्रेंस हो जाता है, या कुछ ऐसा कुछ नहीं है, अब इसके साथ मैं गी का दिखांगा, दोस्तों देखिए, अब मैं इसी लीटर में आपको घी तोल कर दिखांगा, इसके लिए गी के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे ये पूरा घी का बढ़ने पड़ेगा, उसके लिए देखिए, ये मैं इसके उपर रख रहा हूं, और इसका वेट दे देखिए, देखिए, दोस्तों ये 214 ग्राम दा ये मैं गी भर के लाया हूं, और ये गी को इसके उपर रख रहा हूं, और ये देखिए, दोस्तों, घी की मातर जो अध्डा लीटर में होती हो, 450 ग्राम होती है, इस तरीके से आप डिफरेंस देख सकते हैं, यदि एक गी है, तो उसमें 900 ग्राम घी की मातर होगी, 480-450 ग्राम और ये देख लीजी है, आप पूरा पूरा भरा हुआ है, ना कि अद्दा ना कम, पूरा अद्दा लीटर भरा हुआ है, और वही लीटर है जिसमें दूद की मातर देख ली थी आपने, अब मैं आपको दोस्तों, इसके बाद जो दिखाऊंगा, इसके बाद दिखाऊंगा आपको पेट्रोल और डीजल की मातरा, उसके लिए मुझे बोतलों का यूज करना पड़ेगा, वो आपको दिखाता हूँ बोतलों के साब, देखिए दोस्तों, अब मैं मेरे पास दो बोतले है, एक पैपसी की है, जो सवा लीटर की बोतल है और एक मेरे पास है सलाइस इप इन दुन का पहले तो वेट दिखाता हूँ, यह मेरे पास पैपसी वाली जो बोतल है, इसमें पिका, चालिस Post है, और इसके की बोतल है, पॉछ पन ग्राम लिर भी आपके साव साख़ा है, बने पैट्रोल पे जाओंगा वहां पर एक बोतल में तो पेट्रोल डिलवा के लिए आओंगा और एक में लेकर आओंगा डीजल और दुन्नों में लीटर की मात्रा लेकर आओंगा और यहां पर वेट करेंगे यहां पर जितना वेट होगा उसमें से इसके अंदर जो चीज होगी उसका 55-54 निकाल देंगे और इसका जो वेट होगा पेप्सी वाली बोतल का इसका 40 ग्राम उसमें से माइनस कर देंगे जिससे हमारा एक लीटर जो पेट्रोल या डीजल होगा उसमें किलो ग्राम की महत्रा आजाएगी वह और दिखाता हूं अब हम सीधे पेट्रोल पंपे चलते हैं हम आगए हैं असर के पट्रोल प्वम में जो कुर्मक के अंद्र है और इसके अंदर देखीए यह बाई साब यह डीजल है इस इस पर देख़ेए यह यह पर डीजल लिख वह और यह डीजल की मसीन है और इसमें एक लीटर बग्पन देये फेली डीजल लेंगे दोस्ट, ए एक लीटर डलवाएंगे हम यह देख लीजिए यह डीजल डल रहा है एक लीटर और इसमें जो आपको दिखाया जा रहा है इसमें ना की इसमें यह दिखाया कि सो का लिया यह पचास का लिया हमने पूरा एक लीटर लिया और जो डीजल की मातरा का जो रेट है एक लीटर का पॉइंट उन्तारीश पैसे आज का टाइम है यह देख लीजिए सतार्ण में पॉइंट उन्तारीश एक लीटर और एक लीटर है और यह स्तार्ण में तारीश का एक लीटर पाट्रोल दालना सिर्फ यह दोस्त देखिए एक लीटर पाट्रोल के लिए फीड कर रहा है इसके अंदर अंदर और मीटर आपके सामने है और यह पाट्रोल वही पैपसी वाली बॉत्तु जिसका 40 ml रेट 40 ग्राम वेट था उसका उसी के अंदर पाट्रोल डाला एक बार मीटर एक बार देख लीजिए एक सो साथ पॉइंट है एक लीटर वोल्यूम जो लीटर गिए एक लीटर और एक साथ यह हमने लीटर में पट्रोल डलवाया ना कि इसके अंदर हमने सो का पचास का ऐसे नहीं दोस्तों हम दुकान पर आ गए हैं यह देखिए वही पैपसी वाली बोतल है जिसका 40 ग्राम वेट था और यह सलाइस वाली बोतल है जिसमें हमने डीजल डिलवाया था और इसका वेट था 54 ग्राम अब मैं आपको इसके उपर रखकर दिखा रहता हूं देख लिए एक बार जीरो है यहाँ पर भी जीरो है दुन्नों जगा जीर से पैसे गराम का वेट होता है इसी तरह से मैं डीजल का वीट दिखाता हूं डिजल की वेट का जो बोतल्स बैट दॉफ कर वही दूबारा 254 अब दोस्तों मेरे एक स्वाल दोखें टेक्ट zoo जो जी की दुनिया है आपको पता तो नेट से भी पता लग जाएगा लेकिन में पर्त्यक्ष को प्रमान की आप सकता नहीं होती एक और सवाल है मेरा कोमेंट में आप लिख कर बताएं क्या आपको इन चीजों के बारे में पता था जो मैंने बताई है एक लीटर दूद में कि आप चाह diplomating मैं गी मात्रेह को तो उसमें 900 ग्राम के बराबर होता है यह प्रोल की मातरा में ले के चलो प्रोल जो एक लीटर में 700 ग्राम के करीब होता है इसी तरह से डीजल होता है जो वह 800 ग्राम के करीब होता है एक लीटर में दोस्तों एक बार कमेंट में जरूर बताना यह वीडियो आपको कैसी लगी और इसके साथ साथ आप से एक रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो के जादा है जाद ऐसी वीडियो जो आपके नोलेज के लिए है वो ज्यादा है ज्यादा आपके पास पूंजाए धन्यवाद